जिस से रंगे को शान से लहराता हुआ आप देख रहे हैं पिंगली वेंकईया ने इसकी डिजाइन तयार की थी महात्मा गांधी को उन्होंने प्रस्ताफ दिया था और उसके बाद आपको बताते चले 30 अलग-अलग देशों के जंडे के डिजाइन का अध्यन करने के बाद उन्होंने फाइनल ये डिजाइन तयार की हाला कि शुरू में जो हमारा जंडा हुआ करता था हिंदुस्तान का वो दो रंगों का था लाल और हरा हरा रंग उपर था लाल रंग नीचे था बाद में साल 1931 में इसमें तब्दीली की गई और उसके बाद लाल रंग को हटा कर इसमें केसरिया रंग जोडा गया वो सबसे उपर आ गया, बीच में सफेद और सबसे नीचे हरा रंगा गया जिस अशोग चक्र को आप बिलकुल बीचो बीच देखते हैं 24 सीलियों के साथ आपको बताते चलें कि पहले इसमें चर्खा हुआ करता था बाद में इसमें अशोग चक्र जोड़ा गया और इस तरह से पिंगली वेंक कया जो काफी लंबे समय तक गुमनाम रहे क्योंकि हिंदुस्तान की बड़ी आबादी को इसके बारे में जानकारी नहीं थी जैसा कि खुद उनके परिवार के लोग भी बताते हैं बहुत साधानर तरीके से वो रहा करते थे उन्होंने बेरसल इस तरंगे के डिजाइन को तयार किया राश्चुबाद की भावना से ओत्रोत ये हिंदुस्तानियों को एक साथ जोड़े रखता है ना सिर्फ हिंदुस्तान के भीतर बलकि साथ समंदर पार भी जब आप किसी को तिरंगा लहराता हुआ देखते हैं तो हिंदुस्तान का सीना गर्व से चोड़ा हो जाता है स्वक्र करता है नास करता है और अब सीधे धीरे धीरे करके आप देख पा रहे हैं यह जो तिरंगा यात्रा है वो प्रगती मैदान से आगे की ओर बढ़ता हुआ इंडिया गेट की तरफ रोख करता हुआ और यहां पर आप जैसा की देख पा रहे हैं बड़ी तादाद में तमाम सांसदों और मंत्रियो की मौझूद्गी के साथ ही सभी अपनी अपनी गड़ियों पर सभार हैं और पहुंच रहे हैं विजय चौफ पर ताके इस विजय की खुशी को जो आजादी हमें मिली ती उस पर हम गर्व कर सके कैमरमें संजे के साथ चित्वत्रपाथ ही दिल्ली आज शता है और इस वक् पहत सारे जो आम हिंदुस्तानी हैं उन्होंने भी अपने सोशल मीडिया की प्रोफाइल पिक पर तिरंगा जंडा लगा लिया है दर असल ये एक ऐसा आवाहन है जिसके जरिये हिंदुस्तान के हरे कोने को तिरंगे के रंग में एक सूत्र में पिरोने की कोशिश की जारी ह और ये इंडिया गेट यहां से होते हुए अब विजय चौक पर जाकर इसका समापन हो रहा है इसी साग्रकल से तिरंगा यातर जो है वो पूरी तरह से घूमती भी नजर आ रही है आपको बताते चलें कि नए संसत भवन के निर्मार का कारे भी काफी तेजी से आगे चल र अगे की और बढ़ते वे इंडिया गेट सरकल से सीधे विजय चौक पर जाकर आज के इस कारक्रम का समापन होना है क्यामराविन संजय के साथ चुत्रा द्रपाजी दिलनी आज तर मेरे पीछे इंडिया गेट है और यहां पर अब ये तिरंगा यातरा पहुंच चुकी है म अजपत की परेड इसी सरक से होती है 26 जनवरी की परेड जो आप अपने घर में बैट कर देखते हैं फिलाल तिरंगा यातरा आजादी के 75 वर्ष के लिए और अब इसका समापन होने जा रहा है विजय चौक पर पहुंच कर साक्रों की तादाद में यहां पर धरते जनता प का स्टुपती भवन है और वहीं दूसरी तरफ दाहिनी तरफ संसत भवन और वहीं पर विजय चौक जहां पर आज के इस कारक्रम का समापन होना है कैमरमें संजे के साथ चुत्रा द्रिपाठी दिल्ली आज तक